वेलकम, स्वागत करता हूं आप सभी का। मैं घनश्याम शर्मा एक बार फिर से RAS junction पे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास लेकर के। तो आज चर्चा करने वाला हूं मैं आप सभी के साथ में यूनियन बजट पर, ठीक है। तो दोस्तों बजट एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और हम में से हर कोई बजट के बारे में जानना भी चाहता है और डेफिनेटली हमको जानना भी चाहिए, क्योंकि बजट जो है वो हमको एक ओवरव्यू देता है और उस ओवरव्यू से ही जो है देश की आने वाले समय में जो खर्च किए जाते हैं उन खर्चों का अनुमान हम लगा पाते हैं और सरकार इसके हिसाब से काम करने की कोशिश भी करती है। बजट की बेसिक डेफिनेशंस और बाकी चीज़ें आप सभी को पता है, हमने कई बार इन पर डिस्कशन भी किया है। मैं मुख्यतः इस बजट के डिस्कशन के दौरान जो चीज़ आपको बताना चाहता हूँ वो कुछ टर्म्स हैं जिन टर्म्स का हम यूज करते हैं। वैसे तो हमारे Current affairs की कक्षा में हमने बहुत सी चीज़ें जो कि इन कक्षाओं में मैं बात करूँगा उन पर पहले ही चर्चा की है, लेकिन यहाँ पर मैं एक बेसिक आपको फिर भी बताता रहूँगा, एक नॉर्मल सी जानकारी जिससे कि आप बजट को समझ सकें। तो दोस्तों बजट क्या है? बजट दरअसल आने वाले वर्ष में जो हमारा नेक्स्ट वित्त वर्ष है 2020 और 21, ठीक है, सॉरी 2021-22 जो है, इस वित्तीय वर्ष में हम क्या-क्या पैसा कहाँ-कहाँ से प्राप्त करने वाले हैं और कितना पैसा हम कहाँ-कहाँ पर खर्च करने वाले हैं, इन सभी का अनुमान होता है। तो इस बजट डॉक्यूमेंट में आपके पिछले वर्षों के प्रदर्शन को भी जगह दी जाती है, क्योंकि उसी के आधार पर हम एस्टिमेट्स तय कर पाते हैं, यह तय कर पाते हैं कि अगले साल हम क्या करने वाले हैं। बिल्कुल बेसिक सी चीज़ है। तो इससे पहले एक इकोनॉमिक रिव्यू आता है, उस पर भी मेरी एक क्लास होगी, मैं थोड़ा लेट हो गया बना नहीं पाया, बट आपको मिल जाएगी जल्दी। तो इकोनॉमिक रिव्यू जो है वो आपके पिछले वर्ष के प्रदर्शन की समीक्षा करता है, ठीक है। आर्थिक रूप से हमने कहाँ पर क्या किया है, कितने हमने अपने टारगेट्स अचीव किए हैं और ऐसी बहुत सी बातों पर वो बात करता है। लेकिन बजट हमको एक अनुमान देता है कि हम आने वाले समय में क्या करने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं कि क्या कुछ हम आने वाले समय में करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो जानने की चीज़ है वो है बजट पर एक छोटी सी नज़र कि हमारा रिसिप्ट्स और एक्सपेंडिचर्स कितना इस वर्ष रहने वाला है। तो यहाँ पर चार तरह के आंकड़े आपको दिए जाते हैं, वो चारों आंकड़े आपको समझने पड़ेंगे। पहले आंकड़े को हम बोलते हैं 2019-20 का एक्चुअल। तो जिस वर्ष का हम बजट पेश कर रहे हैं उससे दो फाइनेंशियल वर्ष, ठीक है, दो वित्तीय वर्ष पहले का जो आंकड़ा है उसी को हम यहाँ पर लेते हैं। मतलब 2021-22 है तो हम 2020-21 को छोड़ देंगे और हम बात करेंगे 2019-20 की। क्यों? क्योंकि दोस्तों 2019-20 पहले ही पूरा हो चुका है और 2019-20 के जो एक्चुअल वास्तविक आंकड़े जो हैं वो हमारे पास आ चुके हैं। तो यहाँ पर हम 2019-20 के वास्तविक आंकड़े लेते हैं। दूसरा जो आंकड़ा लेते हैं हम उसको बोलते हैं 2020-21 का, अर्थात जो पिछला बजट वर्ष निकला है, मतलब हम यूनियन बजट 2021-22 की बात करें तो पिछला वर्ष हो गया 2020-21।
हालांकि जब हम ये बजट प्रस्तुत करते हैं तब ये वर्ष चल रहा होता है, क्योंकि जन, जनरली जो बजट होता है ये फरवरी में आता है। फरवरी 21 में अगर कोई बजट आ रहा है वो 21-22 के लिए है, लेकिन ये 20-21 का पीरियड तो चल ही रहा है ना। तो 20-21 का ये जो पीरियड है, इस पीरियड में भी हम बजट एस्टिमेट लेते हैं, ठीक है। बजट एस्टिमेट मतलब हमने जब 2020-21 का बजट जारी किया था तब हमने क्या अनुमान लगाए थे। तीसरा जो आंकड़ा है वो पिछले वर्ष का रिवाइज्ड एस्टिमेट होता है, संशोधित पूर्वानुमान, क्योंकि अब तक हम 10-11 महीने निकाल चुके हैं और ऐसी परिस्थिति में हमारे पास एक अंदाजा तो हमको लग ही जाता है कि हमारी ग्रोथ रेट्स और बाकी हमारा रिसिप्ट्स और एक्सपेंडिचर कितना है। तो रिवाइज्ड एस्टिमेट्स हमारे यहाँ पर होते हैं। जनरली दिसंबर तक का रिवाइज्ड एस्टिमेट हम यहाँ पर ले लेते हैं, दिसंबर जैसे कि इस बार दिसंबर 20 तक का, ठीक है, इसके आधार पर हम बात करते हैं। और फाइनली जो डेटा हम देते हैं उसको हम बोलते हैं बजट एस्टिमेट 2021-22, अर्थात 1 अप्रैल 2021 से लेकर के और 31 मार्च 2022 तक हमारा कितना रिसिप्ट्स का पूर्वानुमान है और कितना एक्सपेंडिचर अर्थात व्यय का पूर्वानुमान है। तो कितना तो हमें प्राप्त होने वाला है, कितना हमारा जाने वाला है। दरअसल हमेशा बजट में ये दोनों चीजें बराबर रखी जाती है। बराबर कैसे की जाती है उस पर भी मैं आगे बात करूंगा, ठीक है। और ये चीज हम यहाँ पर देखेंगे। इसी के साथ हम ये भी देखेंगे कि हमारा डेफिसिट ट्रेंड कितना है। डेफिसिट मतलब होता है घाटा, अर्थात हमारे जो प्राप्ति और व्यय का जो अंतर है उसकी पूर्ति हम घाटे के वित्त पोषण के माध्यम से करते हैं। तो चूंकि हमेशा क्या होता है, जब भी हम बजट बनाते हैं एक्सपेंडिचर्स ज़्यादा होते हैं, रिसिप्ट कम होते हैं। मतलब कभी भी बजट बनाते समय ये नहीं देखा जाता कि बचे हुए पैसे को हम अगले साल के लिए रखेंगे, नहीं, हम हमेशा हमारे खर्चे जो रिसिप्ट्स है, रेवेन्यू जो है उससे ज़्यादा है जो हम भी हमें प्राप्ति होने वाली है, तो व्यय ज़्यादा होने की वजह से ही हमेशा डेफिसिट होता है। और इस बार जो हमारा डेफिसिट सोचा गया है या जो अनुमान लगाया गया है वो है 6.8%, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि लगातार एक वृद्धि आपको डेफिसिट में देखने को मिल रही है। इस बार हमारी जो टोटल रेवेन्यू या फिर जो रेवेन्यू रिसिप्ट्स है, जिनको हम बोलते हैं राजस्व प्राप्तियां, आगे हम इन पर चर्चा करेंगे, ये लगभग 17 लाख करोड़ के करीब रहेगी, जबकि कैपिटल अर्थात पूंजीगत प्राप्तियां 16 लाख करोड़ के बाद। आप देख सकते हैं कि राजस्व प्राप्ति बढ़ रही है जबकि कैपिटल या पूंजीगत प्राप्तियां घट रही है, ठीक है। मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछला जो हमारा अभी संशोधित पूर्वानुमान है उसकी तुलना में इस बार हम इसे कम कर रहे हैं। हालांकि जो बजट एस्टिमेट था उसमें ये 10 लाख करोड़ के करीब था, लेकिन लॉकडाउन और कोविड नाइन्टीन की वजह से हमारी कैपिटल अर्थात पूंजीगत प्राप्तियां, जिनमें हमारे ऋण सबसे बड़ी चीज होती है, वो बढ़ गए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा रेवेन्यू तो घट गया। हमने रेवेन्यू का अनुमान लगाया था कि हम 20 लाख करोड़ के करीब रेवेन्यू यहाँ पर लेंगे, लेकिन रेवेन्यू कहाँ से आएगा जब हमारे देश में प्रोडक्शन नहीं हुआ, सर्विस सेक्टर्स और सब बुरी तरह प्रभावित हुए, तो रेवेन्यू तो हमारा घट करके और जो संशोधित पूर्वानुमान वो कम हो गया। लेकिन जो कैपिटल रिसिप्ट्स जो है उसका पूर्वानुमान हमारा यहाँ पर बढ़ गया है, 10 लाख करोड़ से सीधा का सीधा 18 लाख करोड़ पे चला गया। इसका रीजन यही रहा कि हमको बहुत से उधार लेने पड़े, ठीक है, हमें मार्केट से पैसा जुटाना पड़ा, हमें ऐसे सारे तरीके अपनाने पड़े जिनसे हमारी पूंजीगत प्राप्तियां बढ़ती है।
तो रेवेन्यू और पूंजीगत पर भी अभी आगे थोड़ा सा बता दूंगा मैं। बेसिकली आप समझ सकते हैं कि रेवेन्यू क्या है और पूंजीगत क्या है। रेवेन्यू राजस्व संबंधी प्राप्तियां होती है, इसके बहुत से फील्ड्स हम देखेंगे अभी, तो वहीं पर मैं इसको ज़्यादा क्लियर करूँ तो बेटर रहेगा। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे, एक राजस्व प्राप्ति है, एक राजस्व सॉरी एक प्राप्ति है, एक व्यय है। प्राप्ति को दो टुकड़ों में बांट सकते हैं, राजस्व प्राप्ति और पूंजीगत प्राप्ति। और दूसरी ओर व्यय को भी हम दो टुकड़ों में बांटते हैं, राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय। इनके भी हम आगे डिटेल्ड देखेंगे कि कौन से में क्या क्या सम्मिलित होता है। और इन दोनों के बीच का जो अंतर होता है, ठीक है, उसको पूरा किया जाता है डेफिसिट ट्रेंड से। अर्थात क्योंकि रिसिप्ट कम है, एक्सपेंडिचर ज़्यादा है, तो रिसिप्ट को एक्सपेंडिचर के बराबर करने के लिए हम क्या कर लेते हैं, डेफिसिट जो हमारा है उसको यहाँ पर ऐड कर लेते हैं, जिसका हम फाइनेंसिंग करते हैं, घाटे का वित्त पोषण जो हम करते हैं वो डेफिसिट फाइनेंसिंग होता है। तो इस बार का डेफिसिट हमारा 6.8% रहा, मतलब अगर हमने सौ रुपये खर्च किए हैं तो हमारी आय जो है वो तिरानवे दशमलव चार, ठीक है, तिरानवे दशमलव चार प्रतिशत ही यहाँ पर रही है। तो ये आप ध्यान रखना, तिरानवे दशमलव चार रुपये हम कमा रहे हैं और सौ रुपये हम खर्च कर रहे हैं। ये हमारा रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर इस वर्ष के लिए है, जिसमें लगातार बढ़ोतरी हमको देखने को मिल रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कुछ और महत्वपूर्ण चीज़ों पे। तो सबसे पहले मैं आपको एक अनुमान, एक एक पिक्चर दिखाना चाहूँगा जो बहुत महत्वपूर्ण है, जिसको समझना। तो बजट का सार मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यहाँ पर, बजट एट ए ग्लांस, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले राजस्व प्राप्तियाँ दिख रही होगी, जिसके बारे में मैंने बात की। प्राप्तियाँ, प्राप्तियाँ पोर्शन में ही ये प्राप्तियाँ, ये टोटल देखो यहाँ पर one two three four five six seven, ये सब मिलाकर के एट पर जाता है, ठीक है। अब देखो इसमें जो एट है ये वन और फोर से मिलकर बना है, अर्थात राजस्व प्राप्ति और पूंजी प्राप्ति मिलकर के कुल प्राप्ति में जाते हैं, जो टोटल रिसिप्ट हमारी है। कितना दिखा रहा है यहाँ पर, छब्बीस लाख छियासी हजार तीन सौ तीस करोड़, ठीक है। वास्तविक तो ये दो हजार उन्नीस बीस का, जबकि इस बार के बजट में हमने अनुमान लगाया है कितना, चौंतीस करोड़ तिरासी लाख दो सौ छत्तीस का। तो हमने चौंतीस करोड़ तिरासी लाख दो सौ छत्तीस का जो है यहाँ पर कुल प्राप्तियां मानी है। अब इनका डिवाइड देखो, राजस्व प्राप्तियां हमारा जो अनुमान है वो है सत्रह लाख अट्ठासी करोड़, जबकि पूंजीगत प्राप्ति का है सोलह लाख चौरानवे करोड़। राजस्व प्राप्ति में हमारी दो तरह की प्राप्तियां हैं, एक तो कर राजस्व, ठीक है, और दूसरा कर भिन्न राजस्व, ठीक है। तो पहला टैक्स रेवेन्यू है, टैक्स के रूप में जो भी हम राशि प्राप्त करते हैं, जो भी कर लगा करके हम राजस्व प्राप्त करते हैं। और एक नॉन टैक्स रेवेन्यू होता है जिसमें टैक्स न टैक्स को छोड़ करके बाकी जो भी शुल्क हम लगाते हैं या किसी भी अन्य तरह की जो भी राशि सरकार को मिलती है राजस्व के रूप में, ये दोनों इसमें सम्मिलित होती है।
पूंजीगत प्राप्तियों में हमारी कुछ चीजें हैं जिनमें ऋणों की वसूलियां, ठीक है, अर्थात जो लोन हमने दिए हुए हैं दूसरे देशों को उनकी रिकवरी करना, अन्य किसी तरह की प्राप्ति होना किसी भी देश से बाहर से, और उधार लेना, बोरोविंग या अदर लाइबिलिटीज, और भी किसी तरह की लाइबिलिटीज। तो यही फाइनेंसिंग का तरीका होता है, जो बोरोविंग उधार लेकर के, या फिर आ, हमारी जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के माध्यम से, या फिर रिजर्व बैंक से पैसा लेकर के, कैसे भी करके नगदी छाप करके, ये सारे तरीके होते हैं। तो उधार और अन्य देयताएं, यही वो पोर्शन है जो क्या करता है, आपकी घाटे की फाइनेंसिंग करता है। और ये कुल मिलाकर होता है चौंतीस लाख करोड़ के करीब। इतना ही बराबर रहेगा आपका नेक्स्ट पोर्शन जिसको हम बोलते हैं देयताएं या सॉरी व्यय, ठीक है। जो प्राप्तियों पर हमने बात कर ली उसी के बराबर रहना चाहिए व्यय। तो अब हम व्यय पर भी बात कर लेते हैं कि व्यय क्या बोलता है, ठीक है। तो कुल प्राप्ति तो हमने देख ही ली, अब यहाँ पर आप देख लो कुल प्राप्ति और व्यय बराबर दिखाया इन्होंने, है ना, कुल प्राप्तियां और कुल व्यय। तो राजस्व प्राप्ति और राजस्व व्यय जो सॉरी राजस्व प्राप्ति और पूंजीगत प्राप्ति बराबर है राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय के, क्योंकि जो पूंजीगत प्राप्तियां थी उसमें हमने उधार उनको भी रखा है और वही एक फाइनेंसिंग का तरीका होता है, जो घाटा है उसको भरने का तरीका होता है। चलिए कुल व्यय में आपके देख सकते हैं आप राजस्व खा कुल व्यय में दो चीजें हैं, टेन प्लस थर्टीन, ठीक है। पहला राजस्व खाते से, दूसरा पूंजीगत खाते से। तो व्यय या तो आप राजस्व के क्षेत्र में करोगे, आप अपने राजस्व की वसूली के लिए जो खर्चा करते हैं वो सारा राजस्व खाते पर आता है, ठीक है, उस पर भी डिटेल में हम आगे बात करेंगे। तो राजस्व खाते पर व्यय, ठीक है, इसमें दो चीजें हैं, ब्याज भुगतान और पूंजी परिसंपत्तियों के सृजन हेतु सहायता अनुदान, ये दोनों भी राजस्व खाते में ही आते हैं। तो एक तो आपने जो इंटरेस्ट पे किया, तो देखो ये एक यहाँ पर जो हमारा टोटल कुल व्यय है वो कितना दिखा रहा है यहाँ पर, यहाँ देखिए चौंतीस तिरासी दो सौ छत्तीस, इसमें से लगभग उनतीस लाख जो रुपया है वो तो आपके राजस्व पे व्यय हो जाता है, और पांच लाख चौवन हजार जो है ये पूंजी खाते पर व्यय होता है, ठीक है, on capital account. Capital account में मतलब हम अगर किसी देश को लोन दे देते हैं या किसी से लिए हुए लोन पर हम ब्याज दे देते हैं, मतलब जो पूंजीगत प्राप्ति में आ रहा है ना, वैसा ही अगर हम उसका विपरीत करते हैं तो वो पूंजीगत खाते में व्यय में गिना जाता है। पूंजीगत प्राप्ति में हमने देखा हम लोन लेते हैं, हम किसी भी तरह से अन्य उधार लेते हैं, या फिर हमारे पास में कोई ऋण का ब्याज आता है, ये सब तो हमने पूंजीगत प्राप्ति में लिया। अगर इसका विपरीत हो तो वो पूंजीगत व्यय में चला जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो राजस्व खाते पर व्यय बहुत ज्यादा है। इसमें दो चीजें यहाँ पर सम्मिलित की है, ब्याज भुगतान और परिसंपत्तियों के सृजन में सहायता अनुदान। ये दोनों क्यों की है, क्योंकि आगे जब मैं आपको घाटे के प्रकार समझाऊंगा ना तो ये दोनों माइनस होंगे वहां पर अलग अलग घाटे के प्रकारों में। तो ये दोनों ग्यारहवां और बारहवां किस में आते हैं, राजस्व व्यय में ही आते हैं। ब्याज का भुगतान भी राजस्व व्यय में आता है अगर हमने कोई लोन लिया और उस पर हम इंटरेस्ट दे रहे हैं, और बहुत सी जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए जो सरकार अनुदान देती है वो भी राजस्व व्यय में ही आता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोनों मिलकर के और कुल व्यय का निर्धारण करते हैं। तो कुल प्राप्ति और कुल व्यय हमेशा बराबर ही रखा जाता है। अब आ जाओ चार टर्म्स को समझो। पहला होता है रेवेन्यू डेफिसिट, राजस्व घाटा, इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट, प्रभावी राजस्व घाटा, राजकोषीय घाटा जिसको हम फिस्कल डेफिसिट बोलते हैं, और प्राथमिक घाटा जिसको हम प्राइमरी डेफिसिट बोलते हैं। एक एक चीज को ढंग से समझना पड़ेगा। देखो मैं दो क्लासेस लूंगा यहाँ पर, और इन दोनों क्लासेस में एक एक करके मैं आपको सबसे पहले इस वाले में तो ये फाइनेंसिंग की जो तरीके हैं ये समझाऊंगा, अगले में मैं आपको जो सेक्टर वाइज जितना भी जो बजट में एलोकेशन किया है उसको समझाऊंगा। देखो राजस्व घाटा क्या है। राजस्व घाटे में हमने लिखा है ten minus one. Ten minus one मतलब राजस्व पर होने वाला व्यय माइनस राजस्व की प्राप्ति, बस। अर्थात ऐसा सभी व्यय जो राजस्व में हुआ है, मतलब उनतीस लाख रुपए जो राजस्व में व्यय हुआ है और सत्रह लाख रुपए के करीब जो राजस्व में हमको प्राप्त हुए हैं, इन दोनों का अंतर जो है वो राजस्व घाटा है। मतलब आपने एक तरफ तो राजस्व की वसूली की, दूसरी तरफ राजस्व खर्च कर दिया, लेकिन यहाँ हो क्या रहा है, राजस्व की वसूली कम हो रही है, खर्चा ज्यादा हो रहा है। उन दोनों के बीच का जो अंतर है वो ही राजस्व घाटा है। बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में, एक तरफ आप राजस्व अर्थात रेवेन्यू ले रहे हो, टैक्सेबल नॉन टैक्सेबल दोनों तरह के रेवेन्यू ले रहे हो, ठीक है। दूसरी तरफ आप राजस्व का खर्चा कर रहे हो, चाहे आप ब्याज भुगतान में करो, चाहे संपत्तियों के लिए अनुदान दो, चाहे राजस्व की वसूली में खर्च करो, इन सभी में जो खर्चा होता है वो राजस्व व्यय है। दोनों का अंतर हमेशा नकारात्मक रहता है, क्योंकि हमेशा हमारा जो राजस्व पे व्यय होता है वो ज्यादा है राजस्व की प्राप्ति, क्योंकि टैक्स इतने नहीं ले पाते हम, ठीक है। चलिए दूसरे को हम बोलते हैं प्रभावी राजस्व घाटा। प्रभावी राजस्व घाटा निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, जो हमारा राजस्व घाटा है इसमें से क्या माइनस करना पड़ेगा, परिसंपत्तियों के लिए जो अनुदान दिया उसको। अर्थात परिसंपत्तियों के लिए चूंकि हमने अनुदान दिया तो वो एक तरह से सृजन का काम हो गया ना, हमारे पास में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा तो वो देश के लिए पूंजी का निर्माण हो गया एक तरह से, तो उसको हम घाटा नहीं बोलते। इसीलिए हम जब प्रभावी राजस्व घाटा बोलते हैं, इफेक्टिव राजस्व घाटे की बात करते हैं, तो उस अनुदान को हम यहाँ पर घटा देते हैं। चलिए, तो दो लाख करोड़ रुपए जो हमने देने हैं पूंजी परिसंपत्तियों के सृजन के लिए, उसको हम इसमें से कम कर देते हैं। फिर बात करते हैं हम राजकोषीय घाटे की, जिसको हम बोलते हैं फिस्कल डेफिसिट। फिस्कल डेफिसिट को निकाला जाता है, आपका जो कुल व्यय है, कुल व्यय में से आप घटाओगे one plus five plus six. इसको समझिए आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो देखनी पड़ेगी। One plus five plus six में क्या क्या आता है। वन का मतलब है राजस्व प्राप्ति, ठीक है। इसके बाद में फाइव में ऋणों की वसूली और सिक्स में अन्य प्राप्तियां। देखो वन में है आपकी राजस्व की प्राप्तियां, आप अपने सभी प्रकार का जो व्यय है, कंप्लीट जितना भी व्यय है उसमें से माइनस कर रहे हो। एक तो आपका रेवेन्यू रिसिप्ट को जो राजस्व के रूप में आपको मिला है, दूसरा पूंजीगत प्राप्ति पूरी नहीं घटाएंगे आप, इनमें से उधार और अन्य देयताओं को छोड़ दोगे, अर्थात जिससे आपने फाइनेंसिंग की थी ना डेफिसिट की, आपके घाटे की जो फाइनेंसिंग की थी, अर्थात जो ऋण है, अगर ऋणों को आप कम कर देते हो, ठीक है, कम, देखो कंप्लीट व्यय जो हमारा है उसमें से आप ऋण छोड़कर बाकी सभी व्यय घटा दो, ऋणों को छोड़कर, उधारियों को और जो लाइबिलिटीज है उनको छोड़कर के बाकी सारे व्यय घटा दो, तो आपका राजकोषीय घाटा आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल सी चीज है, बिल्कुल भी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। दोबारा से बता देता हूं, राजस्व घाटा तो केवल राजस्व का अंतर है, राजस्व प्राप्ति और राजस्व व्यय के बीच का अंतर। इसी तरह प्रभावी राजस्व घाटे में क्या करते हैं, जो राजस्व घाटा निकला उसमें से हमने घटा दिया जो अनुदान हमने दिए हैं पूंजी निर्माण के लिए। और राजकोषीय घाटे में क्या करते हैं, कुल व्यय जो है उसमें से उधारियों को छोड़कर जो भी प्राप्ति हुई, चाहे वो पूंजीगत हो चाहे वो राजस्व प्राप्ति हो, उनको घटा देते हैं, तो हमको राजकोषीय घाटा मिल जाता है। और अंत में आता है आपका प्राथमिक घाटा। ये कैसे निकलता है, इस राजकोषीय घाटे में से आप ब्याज अनुदान को घटा दो, ये वाला जो ब्याज अनुदान है, इसीलिए हमने इन दोनों को यहाँ लिखा था। यहाँ लिखने का फायदा क्या है कि हमको पता चल जाता है कि भैया राजकोषीय घाटे में से ब्याज अनुदान भुगतान को घटा दिया, जो सबसे ज्यादा होता है हमारे व्यय में, सबसे ज्यादा हिस्सा होता है इंटरेस्ट पेमेंट का। आप देखो 34 लाख करोड़ का जो व्यय होगा ना, इसमें से 8 लाख करोड़ रुपए तो हम इंटरेस्ट दे देंगे, मतलब 20% से ज्यादा तो हमारा इंटरेस्ट में चला जाता है। 100 रुपए में से 20 रुपए तो हमारा इंटरेस्ट में ही चला जाता है, जो हमने लोन ले रखे हैं ना बाहर से उनमें। तो जब आप राजकोषीय घाटे में से ऋणों को चुका देते हो तो वो आपका प्राथमिक घाटा, प्राइमरी डेफिसिट बन करके सामने आ जाता है। दोबारा से समझना, राजस्व घाटे का मतलब है राजस्व की जितनी भी प्राप्तियां हुई उसमें से राजस्व का व्यय घटा देना। प्रभावी राजस्व घाटे के लिए क्या करते हैं हम, इसमें से आपके जो जो आपने अनुदान दिए हैं किसके लिए, संपत्ति निर्माण के लिए, पूंजी परिसंपत्ति कैपिटल निर्माण के लिए जो दिए उनके लिए, उसको घटा देते हैं। राजकोषीय घाटे के लिए क्या करते हैं, हमारी समस्त प्रकार के व्यय, चाहे पूंजीगत हो चाहे राजस्व व्यय हो, उसको टोटल जोड़ के उसमें से घटाते हैं, उधार को छोड़कर बाकी सभी तरह की प्राप्ति। उधार भी पूंजीगत प्राप्ति में आता है, तो उधार और लाइबिलिटी को छोड़कर बाकी सभी तरह की प्राप्ति घटा दे तो राजकोषीय घाटा या फिस्कल डेफिसिट आ जाता है। और प्राथमिक घाटे के लिए हम क्या करते हैं, इस राजकोषीय घाटे में से फिर से ब्याज भुगतान को हम घटा देते हैं। ये बिल्कुल एक बेसिक सी चीज है जो आपको आनी चाहिए। अगर ये आती है तो समझो आपका काम बन गया। चलिए अब टैक्स रिसिप्ट में आप देख सकते हो, हम वापस से आ गए हैं अपने मुद्दे पर। टैक्स रिसिप्ट में आप देख रहे हो कि इनडायरेक्ट टैक्सेस तो हो रहे हैं कम, ठीक है, और डायरेक्ट टैक्स बढ़ रहे हैं। मतलब लगातार आप देख रहे हो कोविड नाइन्टीन के बाद में 2019-20 में क्या हो रहा है, गिरावट हुई, ठीक है, लगातार डायरेक्ट टैक्सेस हमारे बढ़े पहले तो, फिर उसके बाद अचानक से आप देखते हो कि डायरेक्ट टैक्सेस तो कम हो रहे हैं, मतलब जैसे कि इनकम टैक्स हो गया, इस तरह के टैक्स, और इनडायरेक्ट टैक्स बढ़ रहे हैं। तो लॉकडाउन के बाद में रिवाइज्ड एस्टिमेट जो 2020-21 का हमने निकाला, ठीक है, उसमें हम क्या देख रहे हैं कि हमारे इनडायरेक्ट टैक्सेस जैसे कि जीएसटी का कलेक्शन अभी बढ़ गया, तो ये इनडायरेक्ट टैक्स है ना, डायरेक्ट थोड़े, जीएसटी एक इनडायरेक्ट टैक्स है, तो ये बढ़ रहा है, जबकि डायरेक्ट टैक्स हमारा कम होता जा रहा है। और अब हम उम्मीद कर रहे हैं कि 2020-21 में ये दोनों लगभग लगभग बराबर काम चलेंगे, जो जीडीपी का परसेंटेज है उसमें बराबर तरीके से ये आगे बढ़ेंगे, ये हमारा मानना है। अब हम देखते हैं सरकार के खर्चे, तो सरकार का जो व्यय है वो व्यय कहाँ कहाँ हो रहा है इसको हम देखेंगे, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट कहाँ कहाँ खर्चा कर रही है। सबसे ज़्यादा खर्च हमारा इंटरेस्ट पेमेंट पर मैंने आपको बताया था, ठीक है, आठ लाख नौ हज़ार रुपये के करीब आपका इंटरेस्ट पेमेंट पर खर्चा हो जाता है। अब इसको देखना ही है तो हम एक दूसरे नज़रिए से भी देख सकते हैं। तो हमारे पास में एक और डॉक्यूमेंट है जिसको हम देख सकते हैं, रुपया कहाँ से आता है और जाता है। में तो आने में हम देख सकते हैं सबसे ज़्यादा पैसा आ रहा है आपका बोरोइंग, हम उधार लेकर के ज़्यादा पैसा ले रहे हैं। देखो छत्तीस रुपये, सौ में से छत्तीस रुपये हमारे उधारी के हैं, ठीक है। तो उधारी और अदर लाइबिलिटीज जितनी है उनमें हमारा सौ में से छत्तीस रुपया होता है, चाहे वो आपके जितना भी सेविंग स्कीम्स पर, डिपॉजिट्स पर आप बॉन्ड निकाल करके करो या फिर आप आरबीआई से लो, इस तरह के, ठीक है। इसके बाद में आप देखते हो सेकंड नंबर पे जो सबसे बड़ा जो सेकंड नंबर पे है वो है आपका निगम कर, सॉरी इनकम टैक्स, नहीं सॉरी जीएसटी। इस बार जो हम अनुमान लगा रहे हैं उसमें जीएसटी सेकंड नंबर पे। थर्ड नंबर पे आता है आपका इनकम टैक्स और चौथे नंबर पे आता है आपका कॉर्पोरेशन टैक्स, जो हमारी कंपनियों पर लगता है ना वो। फिर इसके बाद में नॉन टैक्स रेवेन्यू आ जाता है छः रुपये, अगर हम सौ रुपये में बात करें तो छः रुपये के करीब। नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट मतलब बिना ऋण वाली पूंजी प्राप्तियां, क्योंकि पूंजीगत प्राप्तियों में ऋण भी होता है, ठीक है, तो ऋण को छोड़ करके बाकी जितनी भी पूंजी प्राप्ति है वो पाँच रुपए के करीब योगदान करती है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी, ये आठ रुपये, सौ रुपये में से आठ रुपये आपके एक्साइज ड्यूटी के रूप में आते हैं। तो आपको ये याद रखना है, पूछ लेगा कि सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा उधार से आता है, फिर उसके बाद में इनकम टैक्स, अगर टैक्सेस की बात करें तो इनकम टैक्स सबसे ज़्यादा है, फिर आपका कॉर्पोरेशन टैक्स सेकंड नंबर पे है, ठीक है, थर्ड सॉरी सबसे फर्स्ट नंबर पे जीएसटी, सबसे फर्स्ट जीएसटी, फिर आपका इनकम और फिर आपका कॉर्पोरेशन, ये तीनों है, चौदह, पंद्रह, चौदह और तेरह, ठीक है। तो याद रखो जीएसटी सबसे ज़्यादा है, फिर इनकम टैक्स सेकंड नंबर पे है और कॉर्पोरेशन टैक्स तीसरे नंबर पर। टैक्सेस की अगर बात करें तो, और कुल मिलाकर बात करें तो उधारी सबसे ज़्यादा है छत्तीस रुपए, सौ में से छत्तीस रुपए हमारे उधार से आते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो है जाता कहाँ है पैसा, ये भी तो हमें देखना पड़ेगा ना। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा जो पैसा हमारा जा रहा है, जैसा मैंने आपको बताया, ब्याज अदायगी पर। यहाँ देखो इंटरेस्ट पेमेंट में एक रुपये में से बीस पैसा चला जाता है इंटरेस्ट पेमेंट करने में, ठीक है। इसके बाद सेकंड नंबर पे हमारा जो पैसा जाता है वो है करों में और शुल्कों में राज्यों का हिस्सा। मतलब सौ रुपये में से सोलह, सौ रुपये में से सोलह रुपये तो सीधा सीधा जो टैक्स जैसे सी जी एस टी हो गया, एस डी एस टी हो गया, इनमें से राज्यों का जो हिस्सा है उसके रूप में चला जाता है। इसके बाद में थर्ड नंबर पे आता है जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है। मैंने आपको कई बार बताया सेंट्रल सेक्टर स्कीम क्या होती है, केंद्रीय क्षेत्र की योजनाएं क्या होती है। तो सौ परसेंट सरकार, जो केंद्र सरकार का खर्चा जिसमें होता है, राज्य कोई पैसा नहीं लगाते, सौ परसेंट। जैसे आयुष्मान भारत बीमा योजना हो गई, ठीक है, तो ये तो खैर सेंट्रल स्पॉन्सर्ड है क्योंकि साठ अनुपात चालीस है इसमें, लेकिन कई ऐसे स्कीम्स भी हैं जो केवल केंद्रीय क्षेत्र की होती है। तो सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स जो है उनमें तेरह रुपये के करीब जो है खर्च हो जाता है। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम जिनमें राज्यों को पैसा दिया जाता है वो नौ पैसे, नौ रुपये के करीब खर्च करता है सौ रुपये में से। अन्य में आपका दस रुपये हो जाता है। सौ में से पाँच रुपये केवल कर्मचारियों की पेंशन पे खर्च हो जाते हैं, ठीक है। इसी तरह से और भी चीज़ें देखें तो वित्त आयोग का जो पैसा है, वित्त आयोग जो फाइनेंशियल कमीशन जो बताता है ना पैसे भेजने के लिए, अब जितना पूल बताता है वो दस पैसे, दस रुपये के करीब है। सब्सिडी की बात करें तो नौ रुपये के करीब सब्सिडी हम दे देते हैं, और डिफेंस पर आठ रुपये के करीब हमारा यहाँ पर खर्च होता है। तो अलग अलग क्षेत्रों का खर्चा मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए तो वापस अपनी इसके इधर चलते हैं। तो आपने देखा सबसे ज़्यादा खर्चा कहाँ पर होता है, इनकम सॉरी जो हमारा ब्याज है इंटरेस्ट के रूप में जो है हम सबसे ज़्यादा खर्चा कर देते हैं। यहाँ पर अलग अलग एरिया हिसाब से बताया, एजुकेशन पर हम कितना खर्च कर रहे हैं, ठीक है, और इसके अलावा जो है एनर्जी पर हम कितना खर्च कर रहे हैं, आपका रूरल एरिया पर हम कितना खर्च कर रहे हैं, फाइनेंस पर हम कितना खर्च कर रहे हैं, ठीक है, साइंटिफिक डिपार्टमेंट्स पर हम कितना कर रहे हैं, ट्रांसपोर्ट पर हम कितना कर रहे हैं, स्टेट्स को हम कितना दे रहे हैं, अलग अलग एरियाज के अंदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट का खर्चा है उसके बारे में ये हमको जानकारी दे रहा है, ठीक है। चलिए इसके बाद में बारी आती है आ, हमारे अगले पहलू की, जिसको बोलते हैं, ये सारा मैंने आपको बता दिया रिसिप्ट्स कौन कौन से होते हैं और डेफिसिट्स कौन कौन से, ये भी मैंने सारा कवर अप आपको कर दिया है। यहाँ पर आपकी जो जो सेंट्रल रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर है उसकी भी मैंने आपको लिस्ट दे दी है, सबसे ज़्यादा छत्तीस पैसा, और ये सारा मैंने पिछले चित्र में आपको समझा दिया है, कंप्लीट आपको जानकारी दे दी है। अभी थोड़ी सी और छोटी मोटी चीज़ों को देख लेते हैं, आ, कुछ स्लाइड्स हमारे पास और है। हेल्थ और वेलबींग पर इस साल हमने स्वास्थ्य पर सबसे ज़्यादा खर्चा किया है। मतलब आप देख सकते हो 2019-20 में जहाँ हमने छियासी करोड़ रुपए खर्च किए थे, वहीं इस बार ये पैसा बढ़ करके उम्मीद है कि दो लाख तेईस हजार करोड़ रुपए हमारे खर्च इस साल होने वाले हैं, ठीक है। तो पिछले साल जहाँ ये चौरानवे करोड़ का बजट एस्टिमेट हमने रखा था, उसको बढ़ा करके एक सौ सैंतीस परसेंट हमने बढ़ा दिया, क्योंकि कोविड नाइन्टीन ने हमको मजबूर कर दिया सोचने के लिए। डेफिसिट फाइनेंसिंग, ये बहुत अच्छी टर्म है, ये समझना आप देखो, ठीक है। डेफिसिट फाइनेंसिंग मतलब होता है घाटे का वित्त पोषण। तो भैया जो मैंने आपको बताया था ना टोटल की आठ लाख रुपए के करीब, सॉरी हाँ आठ लाख रुपए या नौ लाख रुपए जो भी हमारा घाटा जो है उसका जो हम वित्त पोषण करने वाले हैं उसकी हम बात कर रहे हैं। तो अलग अलग सोर्स है। पहला है मार्केट बोरोइंग, अर्थात आप मार्केट से उधार ले लेते हो, ठीक है। तो घाटे का वित्त पोषण करने के लिए आप क्या करते हो, मार्केट से पैसा उधार लेते हो। देखो एक और हमारे पास पिक्चर है जिससे हम समझ पाएंगे इस चीज़ को, घाटे का वित्त पोषण कैसे होता है। हाँ ये देखिए, यहाँ से आपको पता चलेगा कि घाटे का वित्त पोषण कैसे किया जाता है। तो आप देख पा रहे होंगे दो तरीके हैं घाटे का वित्त पोषण की, एक तो ऋण की प्राप्ति करके और दूसरा है नकदी शेष का कम आहरण करके। ये देखो, ये दो चीजें दोनों समझाऊंगा। ऋण प्राप्ति, डेप्ट रिसिप्ट, मतलब आप ऋण लेकर के और घाटे का वित्त पोषण करते हो। क्या क्या ऋण ले सकते हो आप? बाजार से पैसा ले सकते हो, आप हमारा जो ओपन मार्केट है वहां से पैसा कैसे लोगे आप? या तो क्या करोगे, जो सरकारी प्रतिभूतियां हैं उनसे पैसा ले सकते हो, या फिर ट्रेजरी बिल जिनको राजकोषीय हुंडी बोलते हैं उनसे ले सकते हो। दोनों चीजें एक ही है, थोड़ा सा अंतर दोनों में है। दोस्तों जो राजकोषीय हुंडी है, राजकोषीय हुंडी एक साल से कम साल टर्म समय के लिए होती है, मतलब लेस देन 365 डेज। तो इसमें आप इक्यासी दिन के लिए, 92 के लिए और सॉरी इक्यासी नाइन्टी वन डेज के लिए, 182 डेज के लिए और 364 डेज के लिए यहाँ पर क्या करते हो, राजकोषीय हुंडी जारी करते हो, ट्रेजरी बिल जारी करते हो। इनको लोग खरीदते हैं, इन पर कोई ब्याज नहीं होता, लेकिन इन पर डिस्काउंट होता है। मतलब सपोज करो कोई सौ रुपये मूल्य की हुंडी जो है ना, अगर उसको आप जारी करते हो तो आप इस पर तीन रुपए की छूट पहले ही दे देते हो। मतलब बंदा इसको सत्तानवे रुपये में खरीदेगा और जब वो इसको उसकी टर्म पूरी होने पर, जो कि तीन सौ पैंसठ दिन से कम होती है, उसके पूरी होने पर सौ रुपये प्राप्त करेगा। तो सत्तानवे में खरीद कर आप सौ रुपये प्राप्त कर रहे हो तो आपको तीन रुपये का लाभ हुआ ना। तो लोग इसलिए इनको खरीदते हैं। लेकिन यहाँ कोई ब्याज नहीं दिया हमने, हमने क्या किया, पहले ही डिस्काउंट दे दिया। सौ रुपये की चीज को हमने पहले ही सत्तानवे रुपये में बेच दिया, ठीक है। तो इसको एक तरह है तो ब्याज की बात, लेकिन यहाँ पर क्या किया हमने, कम करके दिया है, तो डिस्काउंट दे करके हम चीज बेचते हैं। और जब क्या होता है, वापस लेने का समय आता है, तब इसको उसी रेट में वापस लिया जाता है जितना इसका वास्तविक मूल्य होता है। सरकारी प्रतिभूति तीन सौ पैंसठ दिन से ज्यादा दिन के लिए जारी की जाती है और इस पर एक ब्याज दो बार साल में मिलता है, ठीक है। तो ये अंतर है। तो सरकार अपनी संपत्तियों पर प्रतिभूतियां और हुंडी जारी करती है। हुंडी एक साल से कम के लिए होती है। सरकारी प्रतिभूति जिसको जी सैक भी बोलते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, वो एक साल से ज्यादा के लिए जारी होती है।
तो 9 लाख करोड़ रुपए का इंतजाम सरकार ने ऐसे किया। अल्प बचत के बदले प्रतिभूतियां, सरकार कई बार क्या करती है, आपकी जो स्मॉल सेविंग्स है, स्मॉल सेविंग स्कीम्स जितनी भी है, ठीक है, उन स्मॉल सेविंग स्कीम्स को भी उनके अगेंस्ट भी सिक्योरिटीज जारी कर देती है, उनको लोग खरीदते हैं, तो इसको एक गिरवी रखना हो गया एक तरह से। तीन लाख इक्यानवे हजार करोड़ के करीब सरकार इनसे पूर्ति करती है। जो पब्लिक स्टेट प्रोविडेंट फंड्स हैं उन पर भी सरकार जो है उनका प्रयोग करके भी पैसा जुटाती है। इसी तरह जो सरकार है और काम करती है जिसमें होता है अन्य प्राप्तियां, जिसमें आंतरिक ऋण और लोक लेखा सम्मिलित है। आंतरिक ऋण और लोक लेखा का मतलब क्या है? इसका मतलब है आप या तो अंदर ही अंदर कहीं जो हमारे स्थानीय जो संस्थान है देश के बाहर नहीं, उनसे ऋण ले लेते हो, या फिर आप क्या करते हो, जो हमारा पब्लिक अकाउंट है ना, पब्लिक अकाउंट जो लोक लेखा है, जैसे हमारा आपने सभी ने पढ़ा होगा, लोक लेखा क्या होता है 267 के अधीन, ठीक है, तो हमारा आकस्मिक निधि पढ़ी होगी आपने, ठीक है, और उसी तरह से लोक लेखा भी होता है, पब्लिक अकाउंट जिसको बोलते हैं, जिसमें जैसे हमारा मान लीजिए पोस्ट ऑफिस है, पोस्ट ऑफिस कोई आय जैसे स्पीड पोस्ट से प्राप्त करता है, ठीक है, तो वो जो आय होती है वो लोक लेखा में जाती है, वहां से भी पैसे का प्रयोग करके और अपने ऋण जो डेब्ट फाइनेंसिंग है वो करता है। तो हमारा जो घाटे का वित्त पोषण है वो यहाँ से भी होता है। और अंतिम है विदेशी ऋण, तो विदेशी ऋण भी लेते हैं। अब देखो बजट अनुमान में हम विदेशी ऋण को कम करते जा रहे हैं, हम कह रहे हैं कि हम विदेशी ऋण अब नहीं लेंगे। दूसरा तरीका होता है नकदी शेष का कम आहरण। एक तरीका होता है नोट छापना, लेकिन ऐसे तरीके का प्रयोग आजकल नहीं होता है, ठीक है। हम क्या करते हैं, हम रिजर्व बैंक के पास जो शेष पैसा बचा हुआ है, रिजर्व बैंक के पास हमेशा पैसा शेष बचता है, उसमें से हम बोलते हैं भाई थोड़ा पैसा हमको दे दो। जैसे आपने देखा होगा ना, अभी रिजर्व बैंक ने चौवन हजार करोड़ रुपए जो है सरकार को दिए हैं, तो यहाँ से नकदी शेष का आहरण, तो ये जो तिरपन हजार करोड़ जो दो हजार बीस इक्कीस का अनुमान था उसमें ये आने थे, लेकिन आए कितने, अभी अनुमान है संशोधित सत्रह हजार करोड़ का, ठीक है। पिछले साल जैसे चार हजार नौ सौ इकहत्तर करोड़ का एक्चुअली दो हजार उन्नीस बीस में लिया गया। तो ये यहाँ पर भी पैसा इस तरह से जुटाया जाता है और इस तरह से जो है नकदी शेष के कम आहरण और ऋण प्राप्तियों से घाटे का वित्त पोषण भी किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब हाँ, यहाँ पर हमने बात कर ली है जितना भी फाइनेंसिंग तक के मामले हैं उन सभी पर। तो मैंने आपको क्या क्या समझाया, आपको मैंने बजट के मुख्य बिंदु बताए, किस तरह से प्राप्तियां होती है, किस तरह से आपका भुगतान होते हैं या व्यय होते हैं, और कैसे उनमें से एक डेफिसिट निकल करके बाहर आता है। डेफिसिट के सारे प्रकार मैंने आपको बताए, प्राप्तियों के प्रकार बताए, कैपिटल और जो रेवेन्यू आपकी इनकम्स होती हैं या रिसिप्ट्स होती हैं, और कैपिटल कैपिटल और रेवेन्यू जो एक्सपेंडिचर्स होते हैं वो मैंने आपको समझाए। हर प्रकार के डेफिसिट जिसमें आपका रेवेन्यू डेफिसिट हो गया, इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट हो गया, प्राइमरी डेफिसिट हो गया, फिस्कल डेफिसिट, वो मैंने समझाए, और सोर्सेज ऑफ डेफिसिट फाइनेंसिंग जो है उस पर भी मैंने चर्चा की है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं विराम दूंगा क्योंकि ये एक बिल्कुल सेपरेट चैप्टर आ गया जो हमको समझना था बजट के बारे में। समझाना तो, तो मुझे आपको इकोनॉमी के छोटे छोटे टर्म्स थे, लेकिन बजट के माध्यम से समझाने से आपको थोड़ा और लाभ इसमें हो जाएगा कि आपको जो बजट के अभी के आंकड़े हैं वो भी याद रहेंगे। ठीक है, चलिए तो अगली क्लास में मैं आपसे चर्चा करूंगा ऐसे ही मुद्दे पर। ठीक है, तो आप बने रहिए मेरे साथ और अगले चैप्टर में हम इसके जितने भी टर्म्स हैं, जैसे कि हमारे सेक्टर्स अलग अलग है, उनमें जो जो भी रुझान है या जो जो भी नए चीज़ें जोड़ी गई है उन पर बात करेंगे। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ, मिलते हैं अगली क्लास में। जो टर्म्स मैंने आपको समझाई है, ऐसे ही डिटेल टर्म्स हम हमारे Current Affairs में भी समझाते हैं। तो Current Affairs की 2020 की कंप्लीट बुक आपकी अवेलेबल है गुलदस्ता के नाम से, उसका आप लाभ उठा सकते हो। तो वो आपको RAS junction ऐप पर मिलेगा और उस ऐप का जो नोटिफिकेशन है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप जाएं, ऐप वहाँ से डाउनलोड करें और इसका लाभ उठाएं। चलिए, थैंक यू।